Hello everyone, welcome to study IAS। और आज की वीडियो आप कह सकते हैं फिजी के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं जिनका नाम है sitiveni rabuka. देखिए बने तो ये बहुत पहले थे, ओके, लेकिन मैं वीडियो अभी क्यों लेके आ रहा हूँ। पहले मैंने सोचा कि आप कह सकते हैं वीडियो को हम लोग अवॉइड कर दीजिए, लेकिन बहुत स्पेशल बात निकली यहाँ पे, कुछ बातें मुझे पता चली इनके बारे में जो कि खुद में मुझे इंटरेस्टिंग लगी और इंपॉर्टेंट भी थी, क्योंकि हमारे लिए जानना जरूरी है कि हमारे आसपास हो क्या रहा है। इसीलिए आज की वीडियो लेके आया हूं। बहुत आप कह सकते हैं सटीक बात करेंगे, पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे। इनके बारे में मात्र पांच पॉइंट हैं जो कि हम डिस्कस करने वाले हैं और उसके अलावा आप लोग को जानने की कोई जरूरत नहीं है, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट भी नहीं है। ये पांच पॉइंट इनका जीवन, उसके आगे करियर, इलेक्शन, इनकी शादियां, ये देखेंगे बस। इससे ज्यादा हम नहीं देखने वाले हैं और इससे ज्यादा हमारे लिए जरूरत भी नहीं है। ओके, तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है, एंड तक देखिएगा। कहीं पर कोई डाउट होता है आपको पूछ लीजिएगा इजली। अब स्टार्ट करते हैं और उससे पहले देखते हैं कि ये फिजी है कहां पे। देखिए दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा बेसिकली कि जो फिजी है ये काफी सारे आइलैंड का समूह है एक तरीके से। आप लोगों को कमेंट सेक्शन में मुझे बस एक काम करके बताना है, आपको बताना है कि टोटल नंबर ऑफ कितने आइलैंड पूरे फिजी जो एरिया है इसमें आते हैं। सुवा इसकी कैपिटल होगी। अगर आप देख पाएंगे तो आपको मैप में दिख रहा होगा ऑस्ट्रेलिया इस साइड, न्यूजीलैंड नीचे हो गया और इसे इधर जाएंगे तो आप पपुआ न्यू गिनी है। ओके, सोलोमोनो आइलैंड हो गया। ये सब आप कह सकते हैं आइलैंड आपको देखने को यहां मिलते हैं पैसिफिक ओशन के अंदर फिजी आपको देखने को मिल रहा है। ठीक है, समझ में आ गया आपको आराम से। लेकिन अब आपका काम है कि आपको बताना है मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर दैट कि इसके अंदर टोटल नंबर ऑफ कितने आप कह सकते हैं आइलैंड आते हैं। थोड़ी रिसर्च आप भी कीजिए। देखिए दोस्तों, अनअकैडमी आपको जीरो परसेंट की ईएमआई का फायदा देती है, जिसका फायदा आप लोग उठा सकते हैं। टेस्ट सीरीज अवेलेबल है आप लोग के लिए, इसका बेनिफिट भी आप लोग जरूर लीजिएगा। और एक और बात दोस्तों, आप लोग के लिए यहाँ पे नोट्स भी अवेलेबल हैं, तो आप लोग बहुत कम प्राइसेस पे भी नोट्स वगैरह खरीद सकते हैं। फ्री इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम आप लोग के लिए अवेलेबल है। आप लोग हमारा जो कोड है STUDY IAS उसे यूज कीजिएगा तो बहुत सारे बेनिफिट आपको होने वाले हैं। अब स्टार्ट करते हैं। देखिए सितिवेनी जो साहब हैं हमारे, वो बनते हैं फिजी के ट्वेल्थ प्राइम मिनिस्टर फ्राइडे को ही। ओके, एक और खास बात है दोस्तों कि ये स्मॉल पैसिफिक आइलैंड नेशंस में से एक है और इसके अंदर यहाँ पे आप कह सकते हैं दस दिन पहले ही जो इलेक्शन वगैरह है ये हमें देखने को मिले। अब एक और बात दोस्तों यहाँ पे बता दूं मैं आपको कि जो पार्लियामेंट है ये आप कह सकते हैं क्रिसमस की ईव पे ही यहाँ देखने को मिली रबुका के हाथ में, और उनके हाथ में ही आप कह सकते हैं सेकेंड टाइम वो आप कह सकते हैं प्राइम मिनिस्टर बने हैं। आगे देखेंगे कि कब बने थे पहले, लेकिन इतना बेसिक चीज आपको पता हो।
अब स्टार्ट करते हैं इनके लाइफ और करियर के बारे में। इनका जन्म होता है 13 सितंबर 1948 को और हमारा देश आज़ाद हुआ है 1947 को। तो हमारा देश आज़ाद, तो ये मान लीजिए ये भी आज़ाद हो गए। तो sitiveni जो rabuka साहब हैं, आप कह सकते हैं बताया जाता है कि ये रहने वाले हैं Suva के, लेकिन ओरिजिनली एक छोटे से गांव से आते हैं जो कि आप कह सकते हैं हमें देखने को मिलता है Vanua Levu पे। अब Vanua Levu क्या है? Vanua Levu दोस्तों पूरे Fiji का सेकंड लार्जेस्ट आइलैंड है, उसी का एक छोटा सा गांव है, वहां से आते हैं। इन्होंने अपनी ग्रेजुएट करी यहाँ पे Indian Defence Services Staff College के अंदर, वहां से इन्होंने यहाँ पे मास्टर डिग्री ली इन science, और फ्रॉम दी आप कह सकते हैं मतलब मास्टर डिग्री इन्होंने ली science की from the University of Madras in 1979 को। ओके, इन्होंने दोस्तों यहाँ पे आप कह सकते हैं कमांड की दो infantry battalion on peacekeeping duties जो Lebanon में थी और Sinai Dessert के अंदर Egypt में थी। तो इस तरीके से इन्होंने काम भी करा बेसिकली, और बहुत अच्छे तरीके से इनकी परफॉर्मेंस रही। लाइफ बिल्कुल एडवेंचरस थी इनकी। इन्हें यहाँ पे अवार्ड भी दिया गया था French Legion D'Honneur का फॉर bravery, क्योंकि इन्होंने यहाँ पे जान बचाई थी फ्रेंच के ऑफिसर की जब यूएन के हेडक्वार्टर पे अटैक हुआ था Lebanon में 1980 के दौरान। Rabuka ने दोस्तों यहाँ पे रिप्रेजेंट करा है कंट्री को rugby union के अंदर भी। ओके, बहुत अच्छा आप कह सकते हैं गेम है Commonwealth Games के अंदर। इनकी आप कह सकते हैं स्पोर्ट्स में पहले से इंटरेस्ट था, बहुत अच्छा ये खेलते भी थे, अच्छी बात है, मतलब इनकी एक अलग इनकी भावनाएं थी इन पे। इन्होंने दोस्तों अपना पहला जो मार्क रखा पॉलिटिक्स के अंदर वो ये इमर्ज होके आते हैं 1987 के अंदर, जहां पे इन्होंने इंडिजीनियस नहीं जो फिजियंस हैं उनसे यहाँ पे आर्ग्यू करा और अपना आप कह सकते हैं जो एथिक इंडियंस हैं उनके डिसेंट्स पे काम किया। वो साथ ही यहाँ पे, यहाँ पे जो बताना चाहेंगे कि मतलब लीडरशिप क्वालिटी अच्छी बात, बढ़िया काम करा इन्होंने। साथ ही एक और बात मैं चाहूंगा कि आपको पता हो कि इनको यहाँ पे पावर मिली इन टर्म एडमिनिस्ट्रेशन की, पर एक कमांडर रहे आर्मी के भी, और इसके साथ साथ इनके पास आप कह सकते हैं एडमिनिस्ट्रेशन का हाथ था, minister of home affair भी इनके अंडर में आता था। ओके, कमांडर भी थे और होम अफेयर के मिनिस्टर भी थे, बढ़िया काम कर रहे थे, मल्टीटास्किंग आदमी थे। जो Rabuka है दोस्तों, इन्होंने 1992 के अंदर आप कह सकते हैं जो अगला election होता है इनका, वहां पे कंटेस्ट किया। फिर ये डेमोक्रेटिकली इलेक्ट हुए एज Prime Minister 1992 के अंदर, और ये का, काम कब तक किया इन्होंने 1999 तक। जो भी लेटेस्ट election हुआ था 14 दिसंबर को, उस टाइम पे यहाँ पे हमें चीजें देखने को मिली। और Friday को जो किंग मेकर हैं, जो कि social democratic liberal party के हैं, उन्होंने यहाँ पे तीन पार्टी का यहाँ पे गठबंधन किया, लीड बाय Rabuka. Okay, और आप कह सकते हैं जो 16 साल पुरानी आप कह सकते हैं फ्रैंक बेनीमारनमा आप कह सकते हैं जो सत्ता चल रही थी उनकी, वो खत्म होती है और अब हमें जो Prime Minister है वो देखने को मिलते हैं कौन, Rabuka साहब। तो आप कह सकते हैं इंपॉर्टेंट ये भी है क्योंकि 16 साल से यहाँ पे एक Prime Minister काम करता आ रहा था, अब उसका खत्म होता है और ये हमें यहाँ देखने को मिलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो कि आपको पता होनी चाहिए।
एक और बात यहाँ पे आप कह सकते हैं, इन्होंने अपनी बायोग्राफी 2000 में इन्होंने अपनी बायोग्राफी पब्लिश भी करी थी, जिसके दौरान इन्होंने यहाँ पे लिखा भी था कि बेसिकली ये आप कह सकते हैं तीन बच्चों के फादर हैं बेसिकली, वो भी अलग अलग वुमेन से। तो ये भी बात है जो कि हमें देखने को मिली। ये पांच पॉइंट हैं जो कि आपको पता होने चाहिए। शॉर्ट थी वीडियो पर इंपॉर्टेंट थी, आपको इतनी बातें तो इनके बारे में पता होनी चाहिए। ओके, आगे अगर आप लोग कुछ चाहते हैं कि मैं आपको कवर करवाऊं तो ये भी आप मुझे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर, मैं डेफिनेटली उसे कवर करूंगा। और आपके अगर कोई भी डाउट होते हैं तो ये मैं क्लियर करूंगा। आज की वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.